नमस्कार दोस्तों, आज का पहला वीडियो थोड़ी देर से आप तक पहुंच रहा है। जानते हैं वजह क्या है? आज प्रधानमंत्री मोदी दिल्ली के कार्यक्रम में प्रगति मैदान टनल और पांच अंडरपास के उद्घाटन में हिस्सा लेने वाले थे, फीता भी काटने वाले थे, भाषण भी देने वाले थे। तो मेरी दिलचस्पी ये जानने में थी कि प्रधानमंत्री मोदी अपने भाषण में कहीं Agneepath Scheme के बारे में कुछ कहते हैं क्या? जिस Agneepath Scheme के खिलाफ देश में पांच दिनों से बारह राज्यों में, चौदह राज्यों में, दर्जनों जिलों में युवा प्रदर्शन कर रहे हैं और प्रदर्शन अब हिंसा के रास्ते पर जा चुका है। ट्रेनें फूंक दी जा रही है, स्टेशन फूका जा रहा है, थानों पर हमले हो रहे हैं और सारा विरोध आंदोलन आउट ऑफ कंट्रोल हो रहा है। तब प्रधानमंत्री अपने भाषण में कुछ बोलेंगे या नहीं? तो इस चक्कर में मैं इंतजार करता रहा कि कब प्रधानमंत्री मोदी प्रगति मैदान टनल पहुंचे, कब वो फीता काटे और वो कब माइक पर बोलना शुरू करें। प्रधानमंत्री ने बोला, पैंतीस मिनट तक बोला और पैंतीस मिनट तक गौर से शब्द सह उनके भाषण को मैं सुनता रहा, इस इंतजार में कि अब कुछ बोलेंगे, अब कुछ बोलेंगे, अब कोई संदेश देंगे, अब बताएंगे, आगे की बात बताएंगे, अपना सपना Agneepath Scheme से जुड़ा है वो बताएंगे। लेकिन ना, पैंतीस मिनट में प्रधानमंत्री ने पैंतीस तरह की बात की। एक्सप्रेसवे से लेकर पीएम आवास योजना से लेकर मेट्रो, कनेक्टिविटी, क्लाइमेट, पर्यावरण, आधुनिकीकरण, सेंट्रल विस्टा, नई नई संसद, सब कुछ बता गए। टनल की महिमा नहीं बताया या नहीं बोले तो Agneepath Scheme पर नहीं बोले। ऐसे वक्त में जब बीजेपी की तरफ से किराने वाले, ठेले वाले, परचून वाले, खोमचे वाले, रिक्शे वाले, तरह तरह के दुकानदार, कारोबारी, उन सब के गुटके वाले, पान वाले, इन सब के बयान वीडियो पर रिकॉर्ड करके बीजेपी की तरफ से ट्विटर के जरिए या सोशल मीडिया के जरिए वायरल किया जा रहा है। और ये परचून वाले, गुटखा वाले या पान वाले या किराना वाले ये Agneepath Scheme के फायदे बता रहे हैं और ये बता रहे हैं कि ये स्कीम देश के लिए कितना फायदेमंद है। और ऐसी ऐसी बातें कुछ दुकान वाले और परचून वाले बता जा रहे हैं, जो बातें ना तो अभी रक्षा मंत्री ने बताई है, न गृह मंत्री ने बताई है, न तीनों सेना के अध्यक्षों ने बताई है, लेकिन ये दुकान वाले वो सब बातें भी बता जा रहे हैं जो इसके फायदे हैं। तो मुझे लगा कि जब ये सब बोल रहे हैं तो प्रधानमंत्री भी तो कुछ बोलेंगे।
इन लोगों ने क्या बोला है, दुकान वाले, किराना वाले, ठेले वाले, और बीजेपी की ऐसी मजबूरी क्या हो गई कि उम्र दराज दुकानदारों को, अधेड़ उम्र के परचून और किराना के दुकानदारों को अग्निपथ के प्रचार में क्यों उतार दिया, जब वहां प्रदर्शन और आंदोलन कर रहे युवा जिनकी उम्र 21, 20, 18, 17 होनी चाहिए और है, उसमें बाहर के लोग शामिल कुछ होंगे वो अलग बात, तो फिर ये प्रचार क्यों कर रहे हैं? और जब ये सब प्रचार में उतर गए बीजेपी की तरफ से प्रायोजित प्रचार में, तो फिर प्रधानमंत्री क्यों नहीं बोल रहे भाई? देश में 5 दिन से ये सब चल रहा है, तो प्रधानमंत्री नहीं बोले। प्रधानमंत्री ने इशारों में एक सेंटेंस सिर्फ बोला जिसमें डिफेंस कॉरपोरेशन के लोकार्पण का जिक्र करते हुए कहा, देश का दुर्भाग्य है कि अच्छे उद्देश्य से की गई चीजें राजनीति में फंस जाती है। बस इशारों में मकसद उनके निशाने पर AgneepathScheme था, थी या क्या थी पता नहीं। तो अब सवाल उठता है प्रधानमंत्री क्यों नहीं बोले? ये जो लोग बोल रहे हैं ये मैं आगे बताता हूं, क्योंकि ये लोग भी जो बोल रहे हैं कम दिलचस्प नहीं है, और इससे बीजेपी का पैनिक पता चलता है कि बीजेपी को अब किनका किनका सहारा लेना पड़ रहा है। लेकिन पहले प्रधानमंत्री की बात। फिर मैंने ट्विटर पर प्रधानमंत्री मोदी का दो ट्विटर हैंडल है, पीएमओ और नरेंद्र मोदी के नाम से, दोनों ट्विटर हैंडल मैंने खंगालना शुरू किया। 5 दिन में हो सकता है कहीं 2 लाइन कुछ लिखा हो, 2 शब्द कहीं लिखा हो, कोई वीडियो से कुछ कहा हो, ना, कहीं कुछ नहीं। सारे उनके कार्यक्रम हैं। वो धर्मशाला में फूलों की बारिश के बीच, स्वागत के बीच गाड़ी पर जाते हुए उसकी बात जानकारी है। बड़ोदरा में गए, मंदिर में गए, मां से मिले, गुजरात के किसी कार्यक्रम में गए, योग की महत्ता बताते हुए कई भाषाओं में उन्होंने ट्वीट किया, उसमें कोई वीडियो लिंक भी है। सारे कार्यक्रम प्रधानमंत्री मोदी जी के जो 5 दिन से चल रहे हैं वो सारे उनके ट्विटर पर मौजूद हैं। इसका मतलब प्रधानमंत्री बोल भी रहे हैं और उनकी तरफ से लिखा भी जा रहा है। वो स्थिति कोरोना के कोविड 2 की स्थिति नहीं है कि प्रधानमंत्री मोदी कई सप्ताह तक बोलते नहीं दिख रहे थे, बोलते दिख रहे हैं, फीता काटते दिख रहे हैं, ट्विटर पर दिख रहे हैं। सिर्फ इस पर सन्नाटा है, अग्निवीर पर। यह सवाल उठता है कि यह सन्नाटा क्यों है, और यह सन्नाटा प्रधानमंत्री का अगर है, जिस प्रधानमंत्री की महत्वाकांक्षी योजना लागू होने के बाद देश भर के युवा आक्रोशित हैं, उन्हें लगता है कि उनके साथ नाइंसाफी हुई, उनके साथ धोखा हुआ, जिस स्कीम के खिलाफ सेना अध्यक्ष के समकक्ष कुछ अधिकारी, पूर्व अधिकारी, लेफ्टिनेंट जनरल रैंक के अधिकारी लगातार लिख और बोल रहे हैं कि AgneepathScheme के क्या नुकसान हैं, क्या खतरे हैं, और इस स्कीम को पर सरकार को पुनर्विचार करना चाहिए। और सरकार को बीते 3 दिनों के भीतर कई तरह की रियायतें देनी पड़ी, डिस्काउंट ऑफर, छूट ही छूट टाइप का, कभी रक्षा मंत्रालय कोई छूट देता है, कभी कोई गृह मंत्रालय को छूट देता है, कभी सेना तरफ से की तरफ से कुछ छूट का ऐलान होता है। आज के अखबार में आप देख पा रहे हैं, अग्निवीरों को आरक्षण दस फीसदी, अग्निवीरों को दस फीसदी आरक्षण, अग्निवीरों को मिलेगा दस फीसदी आरक्षण। ये तरह तरह के आरक्षण की स्कीम, छूट की स्कीम, अग्निवीरों को गृह रक्षा मंत्रालय से मिला कोटा, अग्निवीरों को कई विभागों में आरक्षण, अग्निपथ पर आरक्षण के छींटे, आरक्षण की छींटें, ये सारी अखबारों की हेडलाइन वहीं से आ रही है जो डिस्काउंट ऑफर सरकार की तरफ से पांच दिन में, तीन दिन में खास तौर से दिया गया। और वो तब जब सड़क पर ऐसे युवा उतरे और वो जब सरकार ये इस तरह के ऑफर रियायत दे रही है, उससे इस बात की तस्दीक हो रहा है कि सरकार ने पहले ये सब नहीं सोचा था, पहले फुल प्रूफ आगे की योजना नहीं थी, क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे नहीं थे, लागू कर दिया। जैसे मोदी जी ने नोटबंदी किया था और नोटबंदी के बाद मोदी जी ने साठ बार करेक्शन किया छियालीस दिन में, उसी योजना में बार बार ऐसे जीएसटी में किया। जीएसटी में तो मेरे ख्याल से नौ महीने में शायद तीन सौ बार करेक्शन किया, हाँ दस महीने में तीन सौ छिहत्तर बार। ये मोदी जी का स्टाइल है। और अब मोदी जी का स्टाइल है कि जब देश में ऐसी स्थिति हो जाए कि आक्रोश पैदा हो जाए, असंतोष पैदा हो जाए, तो चुप हो जाते, उस मुद्दे पर नहीं बोलते हैं, जैसे आज भी नहीं बोला। लेकिन बोल कौन रहा है? किराना वाला। बोल कौन रहा है? ठोंगे वाला। बोल कौन रहा है? गुटके वाला। बोल कौन रहा है? परचून वाला। बोल कौन रहा है? पान वाला। स्क्रीन पर अब वही सब आपको दिख रहे हैं। तो जरा इन लोगों को सुनाते हैं और फिर सुनाते हैं कि प्रधानमंत्री क्यों चुप है। तो जरा पहले एक एक करके स्क्रीन पर देखिए और समझिए कि क्या दिन आ गए कि प्रधानमंत्री चुप और ये सब चालू। स्क्रीन पर देख पा रहे हैं अलग अलग तरह के भाई साहब हैं। अब देखिए, जैसे ये भाई साहब हैं, दिख रहे होंगे आपको, जो बता रहे हैं कि अग्निपथ बीजेपी ने इन सब के बयान जारी किए हैं। जो भाई साहब बता रहे हैं, परचून वाले हैं, अधेड़ उम्र के हैं, जो बता रहे हैं अग्निपथ देश हित में बच्चों के लिए कितना फायदेमंद है। सुनिए जरा पहले।
जो मोदी जी अग्निपथ जो स्कीम चलाई है वो देश हित में है, भविष्य के बच्चों के भविष्य के लिए है, क्योंकि वो चार साल तक इनको रखेंगे, ट्रेनिंग देंगे हर चीज़ की, तो इससे अपने उनके रोज़गार के अवसर भी बढ़ेंगे और एक देश को देश को एक सैनिक भी मिलेगा। और कुछ जो पच्चीस परसेंट तो ये मिलिट्री में भर्ती कर लेंगे और जो पचहत्तर परसेंट जो बच्चे बचेंगे उनको अर्धसैनिक बलों में, क्षेत्र की पुलिस में, सीआरपी में, इनको उनमें भर्ती कर लिया जाएगा।
ये परचून की दुकान वाले भाई साहब ने, बैकग्राउंड से मैं अंदाजा लगा रहा हूं कि परचून की दुकान है, दिल्ली बीजेपी ने इनका ये वीडियो जारी किया, AgneepathYojna को जनता का मिल रहा समर्थन। और इन भाई साहब ने कह दिया कि जो सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट जो बाकी आएंगे बेरोजगार होकर, रिटायर होकर, वो जो आएँगे उन्हें अर्धसैनिक बलों में और पुलिस में लिया जाएगा, सबको पचहत्तर प्रतिशत को ले लिया जाएगा। यह बात अभी तक रक्षा मंत्री या गृह मंत्री ने नहीं कही है। यह कहा है कि दस फीसदी आरक्षण, यही आज के अखबारों की हेडलाइन है जो मैंने शुरू में बताया। लेकिन ये भाई साहब दस फीसदी आरक्षण, कल के वीडियो में बताया, लगातार बता रहा हूं, अग्निवीरों को गृह रक्षा मंत्रालय में दस फीसदी आरक्षण, ये भाई साहब बता रहे पचहत्तर फीसदी को ले लिया जाएगा पुलिस में और इस तरह के अर्धसैनिक बलों में। कहां से जानकारी आ रही है? और इन वीडियो का मैंने गहन अध्ययन किया थोड़ा, सबका रटा रटाया है, कई का। कोई ज्यादा दिमाग लगाता है तो ऐसी बात बोल पड़ता है। स्क्रीन पर आपको कई चेहरे दिख रहे हो, लेकिन और देखिए, और क्या नौबत आ गई है बीजेपी को, जरा देखिए। प्रधानमंत्री की चुप्पी और ये सब चालू। अब एक भाई साहब हैं गुटखा वाले, बनियान पहने हैं, गुटखा बेचते हैं, लेकिन उन तक भी पहुंची है बात कि अग्निवीर कितना फायदेमंद है। बात पहुंची है या पर्ची पहुंची है, कहा गया कि ऐसा कुछ बोलो, बीजेपी वालों ने रिकॉर्ड किया, वायरल कर दिया। मोदी जी नहीं बोल रहे तो क्या ये सब तो बोल रहे हैं? तो सुनिए जरा गुटखा वाले भाई साहब का, मुंह में एक भी दांत बिना लाली के नहीं है, सफेदी से दूर दूर तक रिश्ता नहीं है इनके दांतों का, इतना गुटखा खाते होंगे पता नहीं, लेकिन अग्निवीर के बारे में पक्की जानकारी है कि इससे बेरोजगारी दूर होगी। सुनिए,
ये जो AgneepathYojna जो मोदी जी लेके आए हैं, 2014 से पहले इसका कोई प्रोसीजर नहीं था। ये जो मोदी जी AgneepathYojna लेके आए हैं, वो इससे जो है बेरोजगारी ख़त्म होएगी और लोगों को आगे रोजगार मिलेगा।
अब ये गुटखा वाले भाई साहब हो गए, इससे आपको अंदाजा लग रहा है कि कैसे समझा बुझाकर सब जगह बाइट कलेक्ट किया जा रहा है। अब एक और सज्जन है, ये भी दुकानदार है, इनको भी सोचिए, देखिए इनका भी सुनिए, सब अधेड़ उम्र के हैं, ये क्या कह रहे हैं सुनिए।
पच्चीस परसेंट तो उनको रजिस्ट्रेशन कर दिया जाएगा और बाकी पचहत्तर परसेंट है तो उन्हें जो वहाँ पे काम करेंगे उन्हें पैसा भी दिया जाएगा। जैसे बताते हैं कि पंद्रह लाख बीस लाख जो पैसा मिलेगा तो वो आकर के अपनी बिजनेस को संभाल सकते हैं और उनको वहाँ पे कोई ऐसी कोई ट्रेनिंग दी जाएगी जैसे कि आप यहाँ पे आके अपना रोजगार कर सकते हैं।
इन्होंने भी एक नई बात कही, इन्होंने कह दिया कि जो पचहत्तर फीसदी आएंगे वो पंद्रह बीस लाख लेकर आएंगे और बिजनेस संभाल सकते हैं, ऐसी ट्रेनिंग दी जाएगी कि आप यहां पर आकर अपना रोजगार कर सकते हैं। अरे भाई, वो सेना में भर्ती होने जा रहे हैं और सेना में लॉन्ग टर्म एम्प्लॉयमेंट चाहते थे, उसको चार साल कर दिया गया। चार साल वहां हथियारों की ट्रेनिंग होगी ता, ताकि भारत पाकिस्तान बॉर्डर पर, भारत चीन के पास एलएसी एलओसी पर कहीं रहेंगे, वहां रोजगार की ट्रेनिंग नहीं मिलेगी भाई साहब। जो आपको लगता है रोजगार के लिए ट्रेंड होकर आएंगे, यहां रोजगार करेंगे, तो जिसको जो मर्जी हो रहा है वही बोल रहा है। कल के एक वीडियो में मैंने दिखाया था कि एक और भाई साहब थे, वो भी कुछ ऐसी बातें कर रहे थे। ऐसे बहुत सारे वीडियो बीजेपी की तरफ से अलग-अलग जगह से आ रहे हैं। कुछ ऐसे प्रायोजित आ रहे हैं कि जौनपुर और बाराबंकी लोकेशन अलग दिखता है, लिख, लिखने में बैकग्राउंड एक होता है, पता नहीं चलता है कि बाराबंकी में रिकॉर्ड हुआ, जौनपुर में रिकॉर्ड हुआ। ऐसे तमाम लोगों का बयान जिनका अग्निवीर अग्निपथ दोनों से कोई रिश्ता नहीं है, लेकिन वो समझ रहे हैं कि इसके कितने फायदे हैं। यह अलग बात है कि दर्जनों सेना अधिकारी, पूर्व सेना अधिकारी इसके नुकसान बता रहे, वो समझ नहीं पा रहे, जो ये सारे दुकान वाले, गुटखा पान किराना वाले समझ रहे हैं। बीजेपी अब इनके सहारे। आज भी हिंदुस्तान टाइम्स में एक बड़ा सा आर्टिकल लिखा है, एक पूर्व एयरफोर्स के एक बड़े अधिकारी हैं, उन्होंने लिखा है और विस्तार से उन्होंने बताया है कि इस स्कीम के क्या खतरे हैं। लेकिन अब आते हैं जरा मोदी जी पर और मोदी जी की चुप्पी पर, जो सेलेक्टिव चुप्पी होती है। और इस बार चुप्पी पहली बार नहीं है। आप नोटबंदी के समय देखेंगे, देश में बवाल हुआ तो मोदी जी ने कहा था हमें 50 दिन का समय दो दोस्तों, 50 दिन में अगर देश ठीक रास्ते पर नहीं आया तो जिस भी चौराहे पर डॉट डॉट डॉट, शायद गोवा में कहा था। 50 दिन के बाद क्या हुआ हमें आज पता है, यहां तक कि 7 साल में क्या हुआ यह किसी को नहीं पता। 4 2 6 साल हुए, 6 साल में क्या हुआ किसी को नहीं पता है। उसके बाद कोविड में देखा हमने, कोविड में देखा कि कैसे प्रधानमंत्री मोदी पिछले साल कोविड में जब देश भर में मौतें हो रही थी, ऑक्सीजन की किल्लत थी, अस्पताल में बेड्स नहीं मिल रहे थे, लोग तब त्राहिमाम कर रहे थे, लगातार हर रोज जहां तहां से मौतों का सिलसिला जब जारी था, प्रधानमंत्री गायब थे। उनकी चुप्पी ऐसी थी उस त्राहिमाम के वक्त कि आउटलुक जैसी पत्रिका ने एक कवर स्टोरी छापी, स्क्रीन पर दोनों तरफ लगा रहा हूं, एक हिंदी और एक अंग्रेजी की कवर स्टोरी, जिसमें लिखा मिसिंग। प्रधानमंत्री के लिए सीधे हिम्मत दिखाया, जोखिम मोल लेते हुए आउटलुक ने missing, name government of India, age 7 years, inform citizen of India. Citizen of India को बता दो भारत के लोगों को कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया गायब है। वैसे लापता, नाम भारत सरकार, उम्र 7 साल, तब 7 साल हुए थे मोदी जी के, पिछले साल की बात है। खबर दें भारत के लोगों को, खबर दें कहां है। आउटलुक ने भी ऐसी स्टोरी छापी थी और दुनिया भर के अखबारों ने हेडलाइन छापी कि कैसे सरकार पूरी तरह से गायब है, प्रधानमंत्री की तो चुप्पी ही थी। और प्रधानमंत्री की स्कीम लॉन्च हो, चाहे नोटबंदी हो चाहे जीएसटी हो, और उसमें कई बार बदलाव ना हो, यह हो नहीं सकता। आज जो रियायतों का सिलसिला शुरू हो रहा है, हुआ है, यह कहां तक जाएगा यह अभी कह नहीं सकते। अगर नोटबंदी का इतिहास देखेंगे तो 43 दिन में 60 बार बदलाव किए गए, तरह तरह से, तरह तरह की छूट, जब देश भर में कतारों में लोग परेशान होने लगे और त्राहिमाम जैसी स्थिति हुई, क्योंकि प्रधानमंत्री ने तो एक तरफा ऐलान कर दिया। कहा गया कैबिनेट के ज्यादातर वरिष्ठतम मंत्रियों को भी नहीं पता था कि देश में नोटबंदी होने वाला है, और आज तक किसी को नहीं पता कि इस नोटबंदी से क्या फायदा हुआ।
वैसे ही जीएसटी लागू हुआ, 10 महीने में 376 बदलाव किए गए, कभी छूट, कभी बदलाव, कभी रियायत, अलग-अलग नाम से। अब क्या होने वाला है? और अगर देश में हो रहा, खास बात क्या है, उस दो स्कीम में, चाहे नोटबंदी चाहे जीएसटी, उसमें देश में ऐसी तबाही नहीं थी, परेशानियाँ थी, लोग परेशान थे, बहुतों की मौत सुना गया, कतारों में हो गई, नोट के लिए लाइन में लगे लगे। लेकिन ऐसे जो देश में हो रहा है, ट्रेन फूकना, हिंसक होना, कई राज्यों में स्थितियाँ बेकाबू होना, ऐसी स्थिति नहीं थी। और 5 दिन में नोटबंदी में तो कई सप्ताह तक लोगों ने परेशानियाँ झेली। और यह सब होने के बाद जिनकी स्कीम, जिनका आइडिया, जिनका ब्रेन चाइल्ड, वो चुप, फीता काट ले रहे हैं। माँ से मिलने जा रहे हैं तो दो कैमरे पहले दाखिल हो जाएँ ताकि उनका कैमरा वीडियो प्रॉपर 3 एंगल से माता जी से मिलते हुए चरण स्पर्श करते हुए भी आ जाए। धर्मशाला में जा रहे हैं तो फोटो, मंदिर में जा रहे हैं तो फोटो, किसी कार्यक्रम में जा रहे हैं तो वीडियो, हर चीज है। सिर्फ इस मुद्दे पर सेलेक्टिव चुप्पी है। तो प्रधानमंत्री मोदी जी, स्कीम आपकी, योजना आपकी, सेना में रिफॉर्म अपने तय करना आप चाहते हैं, तो देश आपसे सुनना चाहता है कि आप क्या चाहते हैं, क्या सोचकर लागू किया, किन लोगों से राय मशविरा किया, क्या इससे आगे का भविष्य दिखता है, और देश में जो हो रहा है 5 दिन से, इसको रोकने, समझाने या ट्रैक पर लाने के लिए आपके दिमाग में क्या है, और क्या अपनी बात पर आप वैसे ही कायम रहेंगे या वैसे ही एक साल जिस तरह से किसान बैठे दिल्ली की सीमाओं पर, पहले आप उन्हें मुट्ठी भर किसान, वो आपके लोग, आपके नेता मंत्री उन्हें आतंकवादी, देशद्रोही, न जाने क्या क्या कहते रहे, मवाली, गुंडा सब। और जब किसान हिले नहीं तो आपने कह दिया तपस्या में कमी रह गई, किसानों को समझा नहीं पाए। कहीं ऐसा तो नहीं होगा। तो प्रधानमंत्री जी कम से कम आइए और बोलिए। ऐसे फीता काट कर 35 मिनट के भाषण में 35 सेकंड के लिए भी अग्निपथ का जिक्र न करके मत निकलिए सर, आपका बोलना जरूरी है। हम सुने तो सही, जाने तो सही कि आपके दिमाग में क्या चल रहा है। नमस्कार।